हेलो एवरीवन, मैं पुष्पा राजपूत, pushpa ki rasoi में आप सबका स्वागत करती हूँ। आज फ्रेंड्स मैं ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जिसके खाने के बाद चाहे जैसी भी कमजोरी हो, यदि आपने एक चम्मच खा लिया तो आप तो बता नहीं सकती हूँ मैं ये कितना हेल्दी और साथ में टेस्टी भी है और पोषण से भरा हुआ है। तो एक बार इसको बना करके ज़रूर फ्रेंड्स ट्राई, ट्राई करें। तो इस समय भुट्टे बहुत ही अच्छे आ रहे हैं, आप कोई भी भुट्टा ले सकते हैं। ये हमारे यहाँ Sweet Corn ज़्यादा नहीं मिलते हैं, पर ये भुट्टे जो हैं ये हर जगह बरसात में मिल जाते हैं। तो आपको इस तरह से भुट्टों को ले लेना है। तो मैंने देखिए इसका छिलका निकाल लिया है, अब हमें इसके दाने को निकालना है। तो कई लोग क्या करते हैं, दो तरह के भुट्टे आते हैं जिसको Sweet Corn बोला जाता है, एक नॉर्मल भुट्टा होता है, तो ये नॉर्मल ही भुट्टा है। तो आपके पास जो भी हो आप उसको ले लीजिए। तो या तो आप इसके दाने निकाल लीजिए या फिर आप इसको कद्दूकस कर, कर सकते हैं। कद्दूकस करने से क्या होता है कि ये आधा इसका दाना जो होता है पूरा नहीं निकल पाता है। तो मैं तो यही कहूँगी कि आप इस तरह से चाकू की हेल्प से पहले तो आप एक लाइन निकाल लीजिए, फिर धीरे-धीरे आप देखेंगे कि सारे बहुत ही आसानी से इसके दाने निकल जाते हैं। तो आपको जो भी सही लगे उस तरह से आप इन दानों को निकाल सकते हैं। भुट्टे की जो रेसिपी होती है फ्रेंड्स, मैंने अभी पिछला कल वीडियो डाला था, आप चाहें तो उसका देख सकते हैं। वो भी बहुत ही हेल्दी है और बहुत ही टेस्टी है। आप लोगों ने बहुत सारा उसमें प्यार भी दिया है। तो मैंने सोचा क्यों ना आज भी आप लोगों के लिए स्पेशल रेसिपी बना करके तैयार करूं और आप लोगों के साथ शेयर करूं। यदि आप लोग भी मीठा खाना ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप इस रेसिपी को बना करके ट्राई कर सकती हैं। और इस समय बहुत ही भयंकर गर्मी पड़ रही है तो सभी लोग बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो रहे हैं, बहुत लोग बीमार भी हो रहे हैं। तो आप इस रेसिपी को बना करके ज़रूर ट्राई करें। यदि आपको किसी प्रकार की भी वीकनेस है तो आप यदि ये हलवा बना करके खा लेंगे ना तो मैं बता नहीं सकती हूँ ये कितना हेल्दी है और साथ में टेस्टी भी है। तो देखिए इस तरह से आपको दानों को निकाल लेना है। बहुत ही ईजिली ये दाने बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं। बस आपको एक लाइन निकालना है और धीरे-धीरे ये बहुत ही आसानी से दाने निकल जाते हैं। तो देखिए मैंने दोनों तरीके बता दिया है। यदि आपको इस तरह से निकालने में दाने में दिक्कत हो रही है तो आप एक को आपको कद्दूकस ले लेना है और आपको जिस तरह से हम गाजर और लौकी वगैरह कद्दूकस करते हैं तो आप उस तरह से कर सकते हैं। तो आपको जो सही लगे आप उस तरह से इनके सारे दानों को निकाल लेना है। तो फ्रेंड्स इसकी जो रेसिपी है बहुत ही स्पेशल है, एक बार इसको बनाना तो बनता ही है, तो ज़रूर बना करके देखें। और ख़ास बात यह है कि ये सिर्फ हमें बरसात के सीज़न में ही मिलते हैं। वैसे तो आप चाहें तो इन दानों को स्टोर करके रख भी सकते हैं। आपको क्या करना, सारे दानों को निकाल करके आप किसी भी पॉकेट में, जो प्लास्टिक वाला पॉकेट आता है उसको आपको कवर करके आपको फ्रीजर में रखना है। तो इससे आप जब चाहें जब इसकी रेसिपी बना सकते हैं। वैसे तो आ, भुट्टे से बहुत सारी रेसिपी ने कब बनती है, पर मैंने जो आज बनाई है बहुत ही स्पेशल है। तो आप इसको एक बार बना करके ज़रूर ट्राई करें। तो देखिए बातों बातों करते करते ही सारे मैंने Sweet Corn के जो दाने हैं वो निकाल करके अलग कर लिए हैं। तो आपको क्या करना है, इस तरह से सारे दानों को निकाल करके इसको एक बार पानी से धुल लेना है।
इससे क्या होगा कि इसमें जो थोड़ी बहुत से रुएँ वगैरह आ जाते हैं वो निकल जाएंगे। तो देखिए ढेर सारे ये Sweet Corn के दाने निकल के बाहर आ गए हैं। अब हमें इसको एक ले लेना है मिक्सी का जार और इसमें हमें डाल करके इसको पीस करके तैयार कर लेना है। तो बहुत ही आसानी से ये पिस जाता है, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आती है। और आप चाहें तो थोड़ा सा इसमें पानी भी डाल सकते हैं यदि आपको पीसने में दिक्कत हो रही है। तो मैंने भी ज़रा सा इसमें पानी डाला है और देखिए बहुत ही बारीक पेस्ट पिस करके इसका तैयार हो गया। इसका कलर देखिए बहुत ही अच्छा देखने में लग रहा है। तो अब हम चलते हैं फ्रेंड्स इसको बनाने। तो अब हमें क्या करना है, ज़रूरत पड़ेगी हमें शुद्ध देसी घी की और कुछ ड्राई फ्रूट की और एक बर्तन की। तो हमें अब ले लेना है कढ़ाई। आप कोई भी कढ़ाई ले सकते हैं, लोहे की ले लीजिए या फिर नॉन स्टिक ले लीजिए, चाहे स्टील की लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, आप ये किसी भी बर्तन में बना करके तैयार कर सकते हैं। तो मैंने ये नॉन स्टिक कढ़ाई ले ली है, इसमें मैंने डाल दिया है अभी एक चम्मच घी, पर आपको इसमें घी की थोड़ा सा ज़रूर, थोड़ा सा ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। तो मैं पहले एक ही चम्मच डालूँगी, इसके बाद इसको थोड़ा थोड़ा सा डाल करके मुझे ये जैसे कि ये 100 ग्राम यदि दाने हैं तो 50 ग्राम के करीब हमें घी इसमें ज़रूरत पड़ेगी और हमें 100 ग्राम चीनी की ज़रूरत पड़ेगी। तो अब हमें देखिए सारा जो हमने बैटर पीस करके रखा हुआ है इसमें हमें इसको डाल देना है। तो शुरुआत में थोड़ा सा कढ़ाई में चिपकता है, पर ये जैसे ही भुनना स्टार्ट होगा धीरे धीरे कढ़ाई से छोड़ना स्टार्ट हो जाता है। पर ये जो इसकी जो रेसिपी है खाने में बहुत ही लाजवाब है। ख़ास बात ये है कि ये बहुत ही ठंडा होता है, क्योंकि इस समय बहुत ही ज़्यादा भयंकर गर्मी पड़ रही है और हमारे बच्चे स्कूल वगैरह जाते हैं, कोचिंग जाते हैं, तो उनके लिए ये तो खास करके बहुत ही अच्छा है। तो उन बच्चों को आप खिलाइए, बच्चे आपके स्वस्थ रहेंगे, तंदुरुस्त रहेंगे। और आपके यदि हस्बैंड ड्यूटी जाते हैं तो आप उनको भी लंच बॉक्स में दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स एक बार इसको बना करके ज़रूर देखना है। अब देखिए मैं जिसको जैसे इसको चलाते जा रही हूँ, ये जो बैटर है धीरे धीरे ये गाढ़ा होता जाएगा। मैंने इसमें ज़रा सा ही पानी डाला था, ज़्यादा पानी नहीं डाला था, क्योंकि Sweet Corn होते हैं इसमें थोड़ा सा पानी ऑलरेडी रहता है। तो हमें धीरे धीरे गैस को स्लो रखना है और इस तरह से बराबर इसको हमें चलाते जाना है। इससे क्या होगा कि जो हमारा ये Sweet Corn का पेस्ट है वो अच्छे से भुंज भी जाएगा और ये थोड़ा हल्का सा रबीला भी हो जाएगा। तो अभी देखते रहिए यार कैसे ये धीरे धीरे अपने आप से ही रवा हो जाएगा। हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, बस हमें थोड़ा थोड़ा सा बीच बीच में घी डालते जाएंगे और इसको बराबर चलाते जाएंगे। तो अभी ये कढ़ाई में चिपका है, पर ये जैसे सूखा होगा तो आप देखेंगे कढ़ाई से सारा जो बैटर है वो अलग निकल जाएगा और बिल्कुल भी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो ये जो नाश्ता है फ्रेंड्स बहुत ही हेल्दी है और मैंने अपने बच्चों को लंच बॉक्स में आज बनाया था, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी ये वीडियो शेयर कर दूं ताकि आप लोग भी इसी तरह से हेल्दी हेल्दी नाश्ता बना करके तैयार कर सकें। एक बात फ्रेंड्स और कहना चाहेंगे, यदि वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए और मेरी यदि चैनल पर नए हैं तो pushpa ki rasoi को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप लोग भी इस तरह से रेसिपी हेल्दी हेल्दी बना करके तैयार कर सकें। तो देखिए धीरे धीरे से कढ़ाई से जो बैटर है वो छोड़ना स्टार्ट हो गया है और धीरे धीरे ये भुरभुरा भी होना शुरू हो गया। तो इस तरह से हम धीरे धीरे घी को डालते जाएंगे, इकट्ठा घी हम नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा सा एक एक चम्मच, आधी आधी चम्मच, जैसे ही ये अच्छे से भुनता जाएगा वैसे ही वैसे हम इसको घी में थोड़ा सा डालते जाएंगे। इससे बहुत ही अच्छी खुशबू भी आती है। जैसे ही ये बैटर भुन जाएगा तो इसमें बहुत ही अच्छी सौंधी सौंधी खुशबू आएगी। तो आप चाहें तो इसमें Milk पाउडर या फिर आप इसमें थोड़ा सा गरी का बुरादा भी डाल सकते हैं। फिलहाल मैंने ना तो इसमें Milk पाउडर, ना ही खोया, ना ही मैंने इसमें गरी का बुरादा कुछ भी नहीं डाला है, फिर भी ये बहुत ही स्वादिष्ट बन करके तैयार होगा। तो यदि आप डालना चाहते हैं तो डाल भी सकते हैं, कोई भी इसमें दिक्कत नहीं है। तो हम थोड़ा सा इसको चलाते रहेंगे और बराबर इसको जब तक अच्छे से भुरभुरा नहीं हो जाएगा तब तक हम इसको बराबर भूनते रहेंगे। तो आप जैसे कि देख पा रहे हैं कि धीरे धीरे इसमें जो लम्स हैं वो धीरे धीरे खुलते जा रही हैं और ये हल्का सा एकदम बिल्कुल भुरभुरा होता जा रहा है। तो इसको हमें भूनने में कम से कम एक मिनट तो लगता ही लगता है। तो जैसे ही आपको लगे कि ये अच्छे से भुरभुरा हो चुका है और अच्छे से इसमें खुशबू आने लगी है तो फिर हम इसमें डाल देंगे चीनी। चीनी मैंने आपको बता दी है कि यदि आपने दो भुट्टे के दाने लिए हुए हैं तो आपको 50 ग्राम चीनी की ज़रूरत पड़ेगी और 50 ग्राम आपको घी। तो घी और चीनी आपको बराबर में लेना है। तो अब हमने देखिए चीनी जैसे डाल दी है तो थोड़ा सा हलवा, ये जो हमारा हलवा है उसमें थोड़ा सा पानी छोड़ना स्टार्ट हो जाता है। तो मैंने साथ में ही इसमें एक चम्मच घी भी डाल दिया। अब हम इसको बस थोड़ा सा ही और चलाएंगे और आप चाहें तो इसमें ढेर सारे ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं। फिलहाल मैं डालूंगी थोड़ा सा बाद में, जैसे ही हमारा हलवा बन जाएगा तो मैं ड्राई फ्रूट को बगैर भूंज करके डालूंगी। यदि आप घी में रोस्ट करके डालना चाहते हैं तो ये आपके ऊपर है, आपको जैसे भी पसंद है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही लाजवाब ये तंदुरुस्ती वाला ये हलवा बन करके तैयार हो चुका है, वो भी बहुत ही कम समय में। तो एक बार फ्रेंड्स इसको बना करके ज़रूर देखिए। और ना ही तो मैंने इसमें चाशनी डाली हुई है, धीमे धीमे आंच में मैं इसको बराबर चलाती जा रही हूँ। तो जो हमारी चीनी है वो भी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और ये हमारा परफेक्ट हलवा बन करके तैयार हो चुका है। देखिए मैं पास से आपको दिखा रही हूँ, इसका बिल्कुल एक एक दाना रबीला बिल्कुल इसमें दिखने लगा। ये पता ही नहीं चल रहा कि ये मैंने Sweet Corn से इतना टेस्टी हलवा बना करके तैयार किया है। और ये घी भी छोड़ना स्टार्ट हो गया, तो इससे समझ में आ रहा है कि ये हमारा हलवा बन करके तैयार हो चुका है। तो इसी तरह से आपको बना करके तैयार करना है। अभी देखिए मैं इसको आपको और भी पास से दिखाऊंगी, तो आप देखिए कि ये कितना अच्छा ये हलवा दिख रहा है। इसमें ना ही मैंने कोई कलर डाला हुआ है और फिर भी ये हमारा हलवा का कलर देखिए कितना अच्छा बन करके तैयार हुआ है। तो मुझे थोड़ा सा घी कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा इसमें आधी चम्मच के करीब घी को और डाल दिया। अब ये घी आप पर है कि आप किस तरह से हलवा खाना पसंद करते हैं। कई लोग बहुत ही कम घी वाला हलवा पसंद करते हैं तो आप कम डाल सकते हैं। यदि आपको मेरी तरह से पसंद है तो आप थोड़ा सा घी की मात्रा को ज़्यादा कर दीजिए। तो ये लीजिए हमारा बहुत ही टेस्टी हलवा बन करके ये तैयार हो चुका है। तो हम किसी बर्तन में इसको पलट लेंगे और इसके बाद आप जो ड्राई फ्रूट चाहें वो अपने ऊपर से ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। मैंने थोड़े से केसर के धागे, थोड़ा सा काजू, किशमिश, पिस्ता डाल करके ये तैयार कर लिया। तो फ्रेंड्स बनाइए, खाइए और अपने बच्चों और अपने परिवार वालों को खिलाइए। तो आप स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। और यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, कमेंट करना।